ओके तो दोस्तों आज आप सभी को इंडिपेंडेंस डे वाला वीडियो एडिटिंग सिखाऊंगा। तो दोस्तों अभी के टाइम में ऐसा वीडियो Instagram पर बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड कर रहा है। तो अगर आपको भी अपने रील्स को वायरल करना है तो बस आप लोग इस वीडियो को पूरा फुल वॉच कर लो एंड ऐसा वीडियो एडिटिंग कर कर अपने Instagram कर अकाउंट पर अपलोड करो एंड आपका भी अकाउंट बहुत जल्द ग्रो होगा। तो चलिए बताते हैं इसको कैसे एडिट करना है। ओके तो दोस्तों सबसे पहले आप सभी को अपने पिक्सल लैब एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। तो देख लो मैं यहाँ से अपने पिक्सल लैब एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ तो आप सभी को कुछ इस टाइप से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले आप सभी को यहाँ से न्यूज टेक्स्ट को डिलीट कर देना। अब आपको ऊपर के साइड में थ्री डॉट में जाना है एंड अब आप सभी को यहाँ से इमेज साइज को सिलेक्ट करना है एंड देख सकते हो प्रीसेट कस्टम है तो आप सभी को उसको कुछ नहीं करना है। नीचे आप सभी को 1280 को कट कर कर यहाँ से 720 टैप कर देना है। अब इसको ओके कर देना है एंड नीचे आप सभी को फाइव ऑप्शंस होगा। तो आप सभी को ना सबसे पहले आप सभी को इस थर्ड में जाना है एंड आप सभी को थर्ड में जाने के बाद सॉरी आपको यहाँ से ना ए वाले इस वाले ऑप्शन में जाना है फोर्थ में एंड आपको कलर में चले जाना है और कलर में जाने के बाद आप सभी को यहाँ से वाइट कलर को सिलेक्ट कर लेना है। तो देख लो एंड इसको ओके कर देना। अब इसको यहाँ से डन कर देना है। अब आप सभी को कुछ फोटो को ऐड करना है। तो ऊपर के साइड में देख लो प्लस वाला आइकन है एंड फ्रॉम गैलरी पे जाना है। अब आप सभी को यहाँ से अपने फ़ोटो को ऐड करना होगा। तो देख लो मैं यहाँ से जैसे अपने फ़ोटो को ऐड करता हूँ आप सभी को इस सब का लिंक मैं Telegram पर दे दिया हूँ, जाकर डाउनलोड कर लेना। तो यहाँ पर आना है और इसको यहाँ से सबसे पहले इसी पीएनजी को ऐड करना है। तो देख लो एंड साइज को मैं यहाँ से हल्का सा छोटा कर देता हूँ और आपको यहाँ पर लगा देना है बीच में। तो देख लो कुछ स्टेप से यहाँ पर और फिर से आपको प्लस पर जाकर फ्रॉम गैलरी में जाना है एंड इस बार आप सभी को एक फ्लैग वाला पीएनजी तो इसको हल्का सा कट कर लेना है एंड इसको ओके। अब हल्का सा इसके साइज को यहाँ से छोटा कर देना होगा और आपको यहाँ पर लगा देना है। देख लो तो और इसको हल्का सा मैं क्रॉप कर लेता हूँ तो क्रॉप नहीं हो पा रहा है तो इसको साइज को हल्का सा छोटा कर कर यहाँ पर लगा देना है। देख लो कुछ स्टेप से तो यहाँ पर हाँ यहाँ पर जब लग जाएगा तो फिर से प्लस पर जाना है एंड फ्रॉम गैलरी पे जाना है एंड इस बार आप सभी को एक और पीएनजी को ऐड करना है। तो देख लो यहाँ से तो ये वाला पीएनजी को ऐड करना है तो इसको ओके कर देना है। अब आप सभी को यहाँ से नीचे यहाँ से सेटिंग वाले ऑप्शन में जाना है ए के बाद, तो देख लो इसमें जाना है एंड आप सभी को यहाँ से क्रॉप में जाना है। अब आपको यहाँ से देख लो रोटेट करने वाला ऑप्शन दिखाई देगा तो ये मिरर में जाना और ये वाला टेप कर देना एक नंबर वाला। अब इसको डन कर देना है। तो क्या करना है, साइज को इसको यहाँ से छोटा कर लेना है तो और इसको यहाँ से ऐसे बगल में कर देना है। अब आप सभी को यहाँ से प्लस पर जाकर टेक्स्ट पे जाना है एंड आप सभी को यहाँ से सर्च करना है हैप्पी।
तो यहाँ से देख लो, अब आपको इसको डन कर देना है। अब इसके कलर में आना है नीचे, अब आपको नीचे ए वाले ऑप्शन में चले जाना है। अब आप सभी को इसके कलर को सिलेक्ट कर लेना है। तो देख लो ये वाला कलर आप लोग सिलेक्ट कर लेना है एंड इसको डन कर देना। अब आप सभी को फॉन्ट में जाना है, तो देख लो और माई फॉन्ट में जाना एंड इस फॉन्ट का लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप लोग जाकर Telegram से डाउनलोड कर लेना। तो अब आपको इसको यहाँ पर लगा देना है, एडजस्ट कर देना है एंड जस्ट इसको ही यहाँ से आप सभी को कॉपी कर लेना है एंड नीचे एडिट वाला ऑप्शन होगा, इसमें जाना है एंड अब आप सभी को इंडिपेंडेंस यहाँ से सर्च कर लेना है एंड इसको ओके कर देना है। अब आप सभी को नीचे फॉन्ट में जाना है, तो देख लो फॉन्ट में जाना है एंड my font में। अब इस फॉन्ट का भी लिंक आप सभी को दे दिया हूँ, आप लोग जाकर कर लेना डाउनलोड। तो अब इसमें जाना है एंड अब आपको नीचे आप सभी को यहाँ से कलर वाले ऑप्शन में जाना है, तो देख लो एंड आप सभी को ये वाला कलर सेलेक्ट कर लेना है एंड इसको ओके। अब आपको यहाँ से ना स्ट्रोक देना है, तो स्ट्रोक पे जाना एंड इसको इनेबल कर देना और इसको यहाँ से लगभग टू कर देना, हाँ। और इसमें भी आकर स्ट्रोक को दे देना है, तो इसको भी टू आप लोग रख देना एंड इसको ओके कर देना, साइड में लगा देना है एंड इसको भी यहाँ से हल्का सा इसको साइज को छोटा कर देना है एंड कुछ स्टेप से एंड इसको यहाँ से फिर से कॉपी कर लेना है एंड नीचे एडिट में जाकर इसको यहाँ से डे लिखना है, तो देख लो तो यहाँ से डे लिख देना है। अब आपको यहाँ पर लगा देना है, तो अब इसको यहाँ से आप सभी को फिर से फॉन्ट में जाना है एंड इस बार आप सभी को फिर से माई फॉन्ट में जाकर तो आपको इस बार ना दूसरा फॉन्ट को सिलेक्ट करना है, तो यही वाला सिलेक्ट करना है जो इसके पहले वाले किए थे, तो देख लो ये वाला। एंड इसको आप सभी को कलर में जाना है एंड आपको ग्रीन कलर सेलेक्ट कर लेना है एंड इसको ओके। तो अब देख लो ये कुछ स्टेप से हो गया। अब आपको इसको यहाँ पर आकर लगा देना है, तो देख लो एंड यहाँ पर लगा देना आप लोग एंड फिर से प्लस पर जाना और टेक्स्ट पे जाना है, सॉरी फ्रॉम गैलरी पर, और आप सभी को एक फ्लावर वाला पीएनजी मिलेगा, तो देख लो एंड इसके साइज को हल्का सा छोटा कर देना है, तो देख लो कुछ स्टेप से यहाँ से और इसको यहाँ पर लगा देना होगा, देख लो इंडिपेंडेंस के बगल में। तो देख लो अब ये कितना जो अच्छा लग रहा है। तो यहाँ पर इतना हो जाने के बाद फिर से आपको प्लस पर जाकर फ्रॉम गैलरी पर चले जाना है एंड इस बार आप सभी को ये जो पिजन वाला पीएनजी है इसको डाउनलोड सॉरी इसको डाउनलोड कर लेना एंड फर्स्ट वाले ऑप्शन पर टैप कर देना और इसको डन कर देना। तो देख लो एंड इसके साइज को यहाँ से छोटा कर लेना है, तो मैं यहाँ से इसके साइज को छोटा कर लेता हूँ। तो देख लो यहाँ से कुछ स्टेप से अब आपको यहाँ पर लगा देना होगा, तो यहाँ पर देख लो एंड यहाँ पर हल्का सा साइज को और छोटा कर देते हैं और इतना हो जाता है। तो अब देख लो ये पूरे अच्छे तरीके से एडजस्ट हो चुका है happy independence day. अब आपको नीचे फोर्थ नंबर ऑप्शन में जाना है एंड दो नंबर ऑप्शन ट्रांसपेरेंट का होगा, तो इस पर टैप कर देना, तो ये पीएनजी बन जाएगा। अब इसको सेव करना है, तो अब आपको ये शेयर वाले आइकन पर जाकर यहाँ से देख लो इसको कस्टम होगा तो इसको अल्ट्रा कर देना है एंड सेव टू गैलरी कर देना है।
अब आपको यहाँ से अपने alight motion को ओपन कर लेना है। ओके तो दोस्तों आप सभी को alight motion को ओपन कर लेना है। तो देख लो यहाँ से थोड़ा सा रिफ्रेश ले रहा है एंड अब आपको नीचे प्लस पर टैप करना है एंड क्रिएट प्रोजेक्ट करना है। अब आप सभी को नीचे प्लस पर टैप कर देना है। अब आपको सेकंड नंबर ऑप्शन देख लो, यहाँ पर मीडिया वाला ऑप्शन होगा। तो इसमें जाने के बाद आप लोग जो पिक्सल लैब से सेव किए हो उसको यहाँ से ऐड कर लेना। अब नीचे आप सभी को इफेक्ट में चले जाना है और आप सभी को यहाँ से ऐड इफेक्ट करना है। एंड सबसे फर्स्ट आप सभी को इफेक्ट वेव वेव वरेव, तो यहाँ से देख लो वेव, और आपको यहाँ से फर्स्ट में ही दिखने को मिल जाएगा। अब आपको प्लस में यहाँ से स्टैंडर्ड सेटिंग्स में जाना है एंड अब आपको फेज को यहाँ से टू कर देना है। तो देख लो यहाँ से सबसे पहले आप सभी को यहाँ से दो कर देना है इसको, तो यहाँ से देख लो दो हो गया। अब आपको देख लो इसके बगल में ये प्लस वाला आइकन दिखाई देगा, इसको की मार्क बोलते हैं, तो शुरू में लगा देना है। एंड अब आपको वीडियो के सबसे लास्ट में चल जाना है, तो आप लोग को जितना सेकंड रखना है उतना सेकंड आप लोग रख लेना। अब ना इसको फेज को जीरो कर देना है, तो देख लो जीरो। एंड अब आपको इसके स्पेसिंग होगा तो इसको यहाँ से ना माइनस में कर देना है टू पॉइंट फाइव, तो इसको यहाँ से माइनस में करना, तो अब इसको यहाँ से टू पॉइंट फाइव कर देना है। एंड जस्ट इसके ही नीचे मैग्नीट्यूड वाला ऑप्शन होगा, तो इसको क्या करना है वन कर देना है। तो देख लो आप लोग वन पॉइंट वन या फिर टू भी रख सकते हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब आपको यहाँ से बैक आ जाना है और ये कंप्लीट होता है। तो देख लो एक बार ये इस तरह मूविंग होगा। तो अब दूसरा इफेक्ट को ऐड करना है ब्लर वाला, तो फिर से आपको इफेक्ट पर जाकर ऐड इफेक्ट करना है। एंड इस बार आप सभी को सर्च करना है डायरेक्शनल ब्लर, तो मैं यहाँ से इसको सर्च कर लेता हूँ डायरेक्शनल ब्लर। तो यहाँ से देख लो यहाँ से एक नंबर में आ जाएगा। तो अब इसको नीचे स्टैंडर्ड सेटिंग्स करना है इसको भी। अब आपको ना आँख वाले देख लो एक आँख वाला ऑप्शन होगा, इसके बगल में यहाँ से टैप करना, तो इसका सेटिंग ओपन हो जाएगा। तो अब क्या करना है, अब आप सभी को इसके जो दो नंबर एंगल है तो इसको यहाँ से सेवेंटी सिक्स कर देना है। तो देख लो आप सभी को यहाँ से सेवेंटी सिक्स यहाँ से ये सेवेंटी सिक्स से हो गया। अब इतना हो जाएगा तो अब आपको स्ट्रेंथ को जीरो पॉइंट ट्वेंटी रख यहाँ से रखना है। तो देख लो यहाँ से मैं इसको जीरो पॉइंट ट्वेंटी कर देता हूँ। एंड जीरो पॉइंट ट्वेंटी करने के बाद शुरू में फिर से आप सभी को यहाँ से की मार्क दे देना है। अब आप सभी को वीडियो को हल्का सा यहाँ से बढ़ा देना है, तो वन पॉइंट यहाँ से ट्वेंटी सेकेंड आप लोग रख लेना अच्छा रहेगा। अब आपको वन पॉइंट ट्वेंटी सेकेंड रखने के बाद आप सभी को ना फिर से की मार्क को लगा देना है। अब जो इसका सॉरी यहाँ से स्ट्रेंथ है इसको यहाँ से जीरो कर देना। अब यहाँ से बैक आ जाना। अब दोनों इफेक्ट लग चुका है, तो अब इसको एक बार मैं प्ले करता हूँ तो देख सकते हो कुछ स्टेप से अपना वीडियो एडिट हुआ है। अब दोस्तों अगर आपको इस पर म्यूजिक लगाना होगा तो Instagram पर जाना एंड यूज ऑडियो में टैप करना और म्यूजिक लगाकर अपने रील्स को अपलोड कर देना। सो अब इसको एक्सपोर्ट करना है, तो यहाँ से सबसे पहले आप सभी को ऊपर देख लो शेयर वाला आइकन होगा, तो यहाँ पर जाना है, यहाँ पर एंड एक्सपोर्ट पे टैप करना। तो यहाँ से अब आपके ये एक्सपोर्टिंग चालू हो जाएगा। अब आपको एक सेव वाला ऑप्शन आएगा, तो सेव पर क्लिक करना, ये आपके गैलरी में सेव हो जाएगा। सो I hope कि वीडियो आप सभी को बहुत ही अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ यार वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।